Hello everyone, welcome to COACHIFY. आज के सेशन में हम लोग powergrid diploma trainee का Previous Year Question Paper को डिस्कस करने वाले हैं। ओके, आज के सेशन में हम लोग बेसिकली ट्वेंटी सेवन्थ ऑफ अक्टूबर 2018 को जो पेपर पूछा गया था हम लोग एज it is discuss करने वाले हैं। देखिए, इससे आपको एक फ़ायदा होगा कि आपको कौन से कौन से क्वेश्चंस को प्रिपेयर करना है, कौन से कौन से क्वेश्चंस powergrid पूछता है, ये हम लोग सारी चीज़ें स्ट्रेटेजिकली ये देखने वाले हैं इस सेशन में। कल ही मैंने आपको एक कम्युनिटी पोल पे पूछा था कि आपको कौन सा सेशन अर्जेंट बेसिस पे चाहिए, तो आप लोगों ने काफ़ी ज़्यादा रिक्वेस्ट है कि powergrid के सेशंस आपको प्रोवाइड किए किया जाए करके, और उसका एग्जाम भी ट्वेंटी सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर को शेड्यूल्ड है। ठीक है, जिन लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है, मुझे काफ़ी ज़्यादा कमेंट्स आए थे, वो एक से दो दिन के अंदर वो उनके लिंक जो है एडमिट जो कैंडिडेट लॉगिन के अंदर powergrid की वेबसाइट पे जो मैंने आपको प्रोसीजर बताया उसके आप रिफ्रेश करके देखिए, आपका एडमिट कार्ड वहाँ पे मिल जाएगा। ओके, और उसी को ध्यान में रखते हैं हम लोग आज के सेशन में MCQs और कॉन्सेप्ट्स को डिस्कस करने वाले, सो that आपको पता चले कि कौन से कौन से questions previous year powergrid ने पूछा है। तो विदाउट एनी फर्दर डिले इस सेशन को शुरू करते हैं with our very first question. देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन हम लोग डिस्कस करते हैं क्या है, installation of high voltage bus bar in a substation requires. High voltage bus bar को इंस्टॉल करने के लिए सबस्टेशन के अंदर कौन से इंसुलेटर की रिक्वायरमेंट रहती है? Okay, disc insulator, shackle insulator, post insulator या फिर पिन इंसुलेटर। ओके, तो इसका आंसर होगा ऑप्शन सी, पोस्ट इंसुलेटर। देखिए, हमें पोस्ट इंसुलेटर की रिक्वायरमेंट रहती है और ये हमारे हाई वोल्टेज सिस्टम्स के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। ओके, तो ध्यान में रखिएगा पोस्ट इंसुलेटर, ये इंपॉर्टेंट ये था, इसका करेक्ट आंसर था। ठीक है, installation of high voltage bus bar in a substation require, high voltage bus bar को इंस्टॉलेशन के लिए सबस्टेशन के अंदर हमें पोस्ट इंसुलेटर की ज़रूरत रहती है। ओके, I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आएगा। देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अब vibration galvanometer is, vibration galvanometer एक क्या है? एक लो पास कैरेक्टरिस्टिक्स है उसकी, हाई पास कैरेक्टरिस्टिक्स है, बैंड पास कैरेक्टरिस्टिक्स है या फिर बैंड स्टॉप कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो ध्यान में रखिएगा वाइब्रेशन गैल्वेनोमीटर की बैंड पास कैरेक्टरिस्टिक्स है with a narrow pass band. Okay, ये जो वाइब्रेशन गैल्वेनोमीटर है ये एक हमारा मिरर गैल्वेनोमीटर है और बेसिकली इसके अंदर एक कॉइल सस्पेंड की जाती है गैप में मैग्नेट के साथ, या फिर हम लोग परमानेंट मैग्नेट भी इसमें सस्पेंड करते हैं। ठीक है, जो फील्ड रहती है इलेक्ट्रोमैग्नेट के अंदर। ओके, और इसकी जो कैरेक्टरिस्टिक्स रहती है वो रहती है band pass characteristics with a very narrow pass band. Okay, option C इसका करेक्ट आंसर था। देखते हैं हमारा next question, question number three. Given a continuous time signal S of t is equals to five cos of two hundred pi t, minimum sampling rate required to avoid aliasing will be. यहाँ पे कंटिन्यूस टाइम सिग्नल हमारे पास गिवन है S of t is equals to five cos of two hundred pi t, तो इसमें मिनिमम सैम्पलिंग रेट कितना लगेगा अगर हमें अलाइजिंग को अवॉइड करना होगा। ठीक है, तो टाइम पीरियड हमें निकालना पड़ेगा, t is equals to twice pi upon omega, वो क्या है हमारे पास twice pi upon two hundred pi, omega का वैल्यू कितना है, यही है ओमेगा टी जो इक्वेशन रहता है हमारा। ठीक है, तो ये हो गया हमारा ओमेगा का वैल्यू टू हंड्रेड पाई, पाई से पाई कैंसिल, तो उसका वैल्यू क्या आ जाएगा one hundred by one by hundred. ये देखिए टू वन ज़ा वन टू, टू वन ज़ा वन, टू टू ज़ा टू हंड्रेड। ठीक है, ये कैंसिल हो जाएगा वन और वन यहाँ से। ओके, तो सिंपली हमें टाइम पीरियड कितना मिला, वन बाई हंड्रेड। तो यहाँ पे जो फ्रीक्वेंसी हो जाएगी वो होगी वन बाई टी, तो फ्रीक्वेंसी तो डायरेक्टली हमें मिल गई हंड्रेड हर्ट्स का। ओके, फ्रीक्वेंसी तो हमें डायरेक्टली मिल गई हंड्रेड हर्ट्स। ओके, तो इसमें आपको ध्यान में रखना होगा मिनिमम सैम्पलिंग रेट अगर हमें चाहिए रहता है अलाइजिंग को अवॉइड करने के लिए तो वो रहता है ट्वाइस ऑफ एफ। ठीक है, ये बात यहाँ पे इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे हंड्रेड हर्ट्स भी आंसर है बट लेकिन ये इनकरेक्ट हो जाएगा। अलाइजिंग को अवॉइड करने के लिए हमें मिनिमम सैम्पलिंग रेट रहता है ट्वाइस ऑफ एफ, तो टू इंटू हंड्रेड कितना हो जाएगा, टू हंड्रेड हर्ट्स, ये इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। काफ़ी सिंपल सा था, टाइम पीरियड निकालना था, two pi by upon two hundred, two one ज़ा टू, टू हंड्रेड ज़ा टू हंड्रेड, पाई से पाई कैंसिल, वन बाई हंड्रेड, ये तो ये आ गया हमारा टाइम पीरियड। आपको पता है time is inversely proportional to frequency. Okay, तो फ्रीक्वेंसी का वैल्यू आ गया हमें आ गया हंड्रेड हर्ट्स, तो हंड्रेड हर्ट्स ये हमारी टाइम पीरियड है एक्चुअली, और मिनिमम सैम्पलिंग रेट जो हमें रिक्वायर्ड रहेगा वो रहेगा twice of F, that means हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, टू हंड्रेड हर्ट्ज इसका करेक्ट आंसर। तो ये same question as it is power grid में पूछा था। ओके, सो देखते हैं हमारा next question. Resistance unit in a valve type of lightning arrester is made from. Resistance unit जो है valve type of lightning arrester में वो किससे बना रहता है, nichrome wire, parallel connection of carbon resistors, parallel connection of metal film resistance या फिर सिलिकॉन कार्बाइड से। ध्यान में रखिएगा जो रेजिस्टेंस यूनिट रहता है valve type of lightning arrester में, ओके, लाइटनिंग अरेस्टर क्या करता है, लाइटनिंग को ग्राउंड करता है। ओके, वो बना रहता है हमारा सिलिकॉन कार्बाइड के कार्बाइड से। ओके, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। और जो सिलिकॉन के पार्टिकल्स रहते हैं वो जनरली ट्वेंटी टू इसको फोर्टी हम लोग कह सकते हैं, वो टाइम्स ज़्यादा लार्ज रहते हैं जिंक ऑक्साइड पार्टिकल से। ओके, ट्वेंटी टू फोर्टी परसेंट ये ज़्यादा रहते हैं सिलिकॉन कार्बाइड के। ओके, और ये जो सिलिकॉन कार्बाइड वॉल ब्लॉक करते हैं हमारा करंट, that means ये हमारा उसका जो सिलिकॉन कार्बाइड का वॉल्व का जो ब्लॉकिंग करंट है वो इंक्रीज हो सकता है फाइव टू टेन टाइम्स अगर हमारा सिर्फ फिफ्टी परसेंट अगर हम लोग वोल्टेज इंक्रीज करते हैं तो। ठीक है, तो ये एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन थी, इसका फिलहाल तो आपको ध्यान में रखना होगा। रेजिस्टेंस यूनिट जो रहता है valve type of lightning resistance में वो रहते बना रहता है सिलिकॉन कार्बाइड से। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर था। सो देखते हैं हमारा next question which is question number five. Schering bridge is used to determine the dielectric loss and capacitance, measure low resistance, determine incremental inductance या फिर measure the mutual inductance. Schering bridge is used to determine the dielectric loss and capacitance. Option A इसका करेक्ट आंसर था। ओके, शेयरिंग ब्रिज ये हम लोग डायलेक्ट्रिक लॉस और कैपेसिटेंस को मेजरमेंट के लिए यूज करते हैं। केल्विन्स डबल ब्रिज जो है हम लोग लो वैल्यू ऑफ रेजिस्टेंस के लिए, ओके, Kelvin's double bridge. और जो मैक्सवेल ब्रिज रहता है वो रहता है हम लोग इंडक्टेंस को मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं उसको। ओके, तो Schering bridge use to determine the dielectric loss and capacitance, ये इसका करेक्ट आंसर था। सो देखते हैं हमारा next question, question number 6, surge impedance of a power cable used in a series with a transmission line is in the range of. जो सर्ज इंपेडेंस रहता है पावर केबल का जो यूज़ करते हैं हमारे सीरीज में ट्रांसमिशन लाइन के, वो रहता है 40 टू 250 ओम्स के बीच में। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर है। और ये जो सर्ज इंपेडेंस है ये क्या है हमारा कि ratio of voltage and current at any point along the infinity long line. Okay, तो बेसिकली पावर केबल्स में ये 40 ओम्स का रहता है। ओके, और ये ट्रांसमिशन लाइन के ट्रांसमिशन लाइन के लिए अबाउट ये 400 ओम्स का रहता है। ये दोनों भी वैल्यूज ध्यान में रखिए, पावर केबल्स के लिए 40, ट्रांसमिशन लाइन के लिए अराउंड 400 ओम्स। और यहाँ पे जो power cables in series with the transmission line ये पूछा गया तो 40 टू 250 ओम्स इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, देखते हैं हमारा next question which is question number 7। A circuit having a resistance of 4 ohms, inductance of 0.5 Henry and a variable capacitance in series is connected to a 100 volts 50 hertz supply. The value of capacitance which gives the resonance. हमें रेजोनेंस की कंडीशन पे कैपेसिटेंस का वैल्यू पूछा गया है। तो रेजोनेंस की कंडीशन पे आपको पता है एक condition XL is equals to XC हो जाता है। मतलब क्या है हमारा एक्सएल क्या है, ये हमारा इंडक्टिव रिएक्टेंस है और एक्सी क्या है हमारे कैपेसिटिव रिएक्टेंस है। वो इक्वल हो जाने के बाद भी हमारा जो कंडीशन आ जाती है रेजोनेंस की, उस केस में जो हमारा सर्किट है, भले ही हमारे सर्किट में सर्किट में कैपेसिटेंस है, इंडक्टेंस है, तो वो एज कुछ भी उसका इफेक्ट नहीं रहता है, वो इफेक्ट नलीफाई हो जाता है और हमारा circuit as a purely resistive circuit करके बिहेव करने लगता है। ओके, तो उसी केस में जो उसकी कंडीशन आती है XL is equals to XC, या फिर आप कह सकते हैं XC is equals to XL, inductive reactance is equals to capacitive reactance. तो उस केस में हमारे पास 2 pi F L that means 1 upon 2 pi F C हो जाएगा, क्योंकि एक्सएल का फॉर्मूला क्या है 2 पाई एफ एल और एक्स सी का फॉर्मूला क्या है 2 पाई एफ सी। इसमें हम लोग वैल्यू सब्स्टिट्यूट करते हैं तो सी का वैल्यू हमें मिल जाएगा 1 upon twice pi F square into L. Okay, तो सी का वैल्यू हम लोग सब्स्टिट्यूट करके निकालते हैं, C is equal to 1 upon twice pi fifty, इसका जो फ्रीक्वेंसी है वो है 50 हर्ट्ज, ओके, इंटू 50 का होल स्क्वायर इंटू एल का वैल्यू कितना है 0.5 हेनरी, 0.5 हेनरी। तो सी का वैल्यू आप इसको सॉल्व करते हैं तो आपको मिलेगा उसका वैल्यू 20.26 माइक्रोफैरेड। ओके, तो दैट मीन्स ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। इसको सम अप करते हैं, राउंड अप करते हैं तो 20.3 माइक्रोफैरेड इसका वैल्यू आ जाएगा। इसको आप सॉल्व करके देखिएगा, ठीक है, इसको आपको स्किप नहीं करना है, ठीक है। आप जो भी मेथोडोलॉजी लगाते हो इसको अप्रॉक्सीमेट मेथड से आप इसको अटेम्प्ट करके देख सकते हो। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number 8।
Basic impulse level of 11 kV distribution system as per the IS specification and Indian standards जो रहते हैं उसके अकॉर्डिंग जो बेसिक इम्पल्स लेवल है 11 केवी डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम का वो कितना है, वो है हमारा 75 kilo volt peak. Okay, that means basic impulse level BIL as per the Indian standard for the different distribution levels वो है हमारा 75 kilo volt peak 11 KV distribution system के लिए। ओके, तो यहाँ पे मैंने एक चार्ट आपके लिए प्रेजेंट किया, इसमें नॉमिनल सिस्टम वोल्टेज है और इंडियन स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग जो बी I L है हमारा बेसिक इंपल्स लेवल है डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए, ये यहाँ पे चार्ट में मेंशन है, ये आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। जैसे अभी 11 केवी के लिए हमारा बेसिक इंपल्स लेवल है वो हमारा 75 केवी, ओके, 33 केवी के लिए हमारा 170 केवी, 66 केवी के लिए 325 केवी और 132 के लिए 550 बाय 650 केवी और या फिर हमारा 220 केवी के लिए 900 बाय 900 और 1050 केवी, ये हमारे चार्ट है, आपको मैंने प्रेजेंट किया, ये ध्यान में रखना होगा। ओके ओके, ये क्वेश्चन के साथ में इस तरीके से आपको ये बाकी के भी जो कॉन्सेप्ट मैं आपको बताते चलता हूँ, ये आपको ध्यान में रखना होगा। अगर powergrid ये क्वेश्चन पूछता है तो वो इस साल आपको डिफरेंट केवी के लिए ही पूछ सकता है, ठीक है, 33, 66, 66 केवी के लिए। ओके, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। ओके, सो देखते हैं हमारा next question. Megger is essentially, काफ़ी आसान सा सवाल है by the way. Megger essentially is a multimeter, crossed oil ohmmeter, shunt type of ohmmeter या फिर सीरीज टाइप ऑफ ओममीटर। तो ये मेगर जो है ये हमारा क्रॉस्ड ऑयल ओममीटर है। ओके, और ये बेसिकली हाई रेजिस्टेंस को मेजरमेंट के लिए हम लोग इसको यूज़ करते हैं। ओके, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। Megger is essentially a crossed oil ohmmeter. Okay, और इसके अंदर एक बेसिक फंक्शन रहता है कि डायरेक्ट करंट जनरेटर भी इसमें रहता है। ओके, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। मेगर ये हम लोग हाई हाई रेजिस्टेंस को मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं, ठीक है, और and it is a crossed oil ohmmeter. Okay, थोड़ा डिफरेंट क्वेश्चन उन्होंने पूछ लिया था। सो देखते हैं हमारा next question which is question number 10। A primary of a current transformer is never energized with its secondary. इस स्टेटमेंट कंप्लीट करना होगा। A primary of a current transformer, दो ट्रांसफार्मर रहते हैं इंस्ट्रूमेंट ट्रांसफार्मर, एक तो रहता है हमारा सीटी, दूसरा रहता है हमारा पीटी, करंट ट्रांसफार्मर और पोटेंशियल ट्रांसफार्मर। बट एक हमारा एक बेसिक फंक्शन रहता है सीटी का, जो ये है एक बेसिक फंक्शन है कि हम लोग उसका प्राइमरी जो है हम लोग कभी भी एनर्जाइज नहीं करते जब जब तक हमारा उसका सेकेंडरी है हमारा ओपन सर्किटेड नहीं रहता। ओके, that means ये मैंने ऐसा उल्टा बोला कि आपको मैं बता दूं, primary of a current transformer is never energize with its secondary open circuited. हम लोग उसका सेकेंडरी जो है करंट ट्रांसफार्मर को कभी भी ओपन सर्किट नहीं रखते हैं, ठीक है। तो ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी सीटी के रिगार्डिंग में करंट ट्रांसफार्मर क्या करा। अगर हमारा प्राइमरी सेकेंडरी जो है ओपन सर्किटेड है तो हम लोग उसका जो प्राइमरी है करंट ट्रांसफार्मर का कभी भी एनर्जाइज नहीं करते। ओके, इसका भी एक रीज़न है, ये इसके कारण क्या होता है बेसिकली अगर हम लोग प्राइमरी के अंदर एनर्जाइज करते हैं और हमारा सेकेंडरी ओपन सर्किटेड है तो वो हमारा वेरी हाई वोल्टेज प्रोड्यूस करेगा क्योंकि एम्पियर टर्न्स उसके कम होने के कारण। ओके, और इसी के कारण ये जो हाई वोल्टेज रहेगा वो हमारा मैग्नेटाइज करेगा कोर को और सेचुरेट करेगा, और while acting it as a transformer ये हमारा हाई वोल्टेज पीक्स प्रोड्यूस कर सकता है। तो इसी के कारण हम लोग ये डैमेज भी कर सकते हैं सीटी को, ठीक है। तो ये सारी सर्कमस्टेंसेस को अवॉइड करने के लिए, सारी कंडीशंस को अवॉइड करने के लिए हम लोग जो प्राइमरी जो रहता है करंट ट्रांसफार्मर का हम लोग एनर्जाइज नहीं करते जब हमारा सेकेंडरी ओपन सर्किटेड हो तो। ओके, तो ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number 11। इस क्वेश्चन में मैंने आपको बताया था कि the primary of a current transformer is never energised with its secondary open circuited. ये स्टेटमेंट का ध्यान से आपको पढ़ना होगा, ठीक है। प्राइमरी जो है हम लोग कभी भी एनर्जाइज नहीं करते अगर उसका सेकेंडरी ओपन सर्किटेड है तो, ठीक है, ये कंडीशन है। ओके, देखते हैं next question. For a slip ring induction motor if the rotor resistance is increased the, अगर हम हमारे स्लिप रिंग इंडक्शन मोटर में अगर हमारा रोटर रेजिस्टेंस इंक्रीज होता है तो उसमें क्या क्या, उसके कारण क्या क्या कॉन्सिक्वेंसेस हो सकते हैं, ठीक है। स्टार्टिंग टॉर्क और एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, इंक्रीज होगी, एक स्टार्टिंग टॉर्क इंक्रीज होगा, एफिशिएंसी डिक्रीज होगी, या फिर वाइस वर्सा। ओके, तो उस केस में हमारा स्टार्टिंग टॉर्क जो है वो इंक्रीज होगा और हमारी एफिशिएंसी डिक्रीज होगी। ओके, जो टॉर्क रहता है हमारे इंडक्शन मोटर का उसका एक इक्वेशन ध्यान में रखोगे तो आपको ये सारे स्टेटमेंट आ जाएगी, इसको ध्यान में रखने की जरूरत नहीं। अगर हमारा रोटर रेजिस्टेंस है, ठीक है, are to को अगर हम लोग इंक्रीज करते तो ओके, तो टॉर्क इक्वेशन क्या है, T is equal to one eighty upon twice pi N S into S times of E two square into R two upon R two square plus S times of X two whole square. Starting में आपको पता है स्लिप का वैल्यू कितना होता है, वो रहता है 1 स्टार्टिंग में। ओके, तो उस केस में ये जो एस है आपका एलिमिनेट हो जाएगा। ओके, तो अगर हमारा स्टार्टिंग में are to जो है लेस है, that means x to हमारा ज़्यादा है, तो उस केस में जो T S T that means starting torque क्या हो जाएगा 180, ये एज it is value रहेगा, ठीक है, into E two square upon X two, correct, into यहाँ पे are to भी रहेगा। ओके, तो इस केस में जो टी एस टी है हमारा, I change the colour, it is directly proportional to वो होगा हमारा are to से। ओके, ये हमारे पास एक स्टेटमेंट आ जाएगा, एक रिलेशनशिप बिल्ड हो जाएगा। तो इसी के कारण अगर हमारा रोटर रेजिस्टेंस इंक्रीज करते हैं तो हमारा स्टार्टिंग टॉर्क भी इंक्रीज होता, बट अगर हम लोग ये इंक्रीज करते हैं स्टार्टिंग टॉर्क, उस केस में हमारा रोटर लॉसेस जो है वो ज़्यादा हो जाएंगे और उसका एफिशिएंसी जो है वो डिक्रीज हो जाएगा। ऐसा नहीं कि हमने रोटर रेजिस्टेंस को इंक्रीज कर दिया, स्टार्टिंग टॉर्क इंक्रीज हुआ और एफिशिएंसी भी इंक्रीज होगी, वो एफिशिएंसी हमारी डिक्रीज हो जाएगी। तो ये ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। I hope आपको ये क्वेश्चन समझ में आया होगा कि काफ़ी एक स्टेटमेंट अगर ये इक्वेशन ध्यान में रखते हो तो आपको ये सारी चीज़ें समझ में आ जाती है। सो देखते हैं हमारा next question which is question number 12। Semiconductor strain gauges are preferred To metal resistance strain gauges because semiconductor strain gauges हम लोग यूज़ करते हैं, प्रीफर करते हैं मेटल रेजिस्टेंस स्ट्रेन गेजेस से। इसके कारण क्या है? इसका कारण ये है कि हमारे semiconductor gauges have a higher sensitivity. Semiconductor gauges जो रहते हैं वो हमारे उसकी सेंसिटिविटी ज़्यादा रहती है। ओके, इसी के कारण हम लोग, ये बेसिक प्राइमरी रीज़न है, हम लोग ये स्ट्रेन गेजेस यूज़ करते हैं to measure the strain. Option C इसका करेक्ट आंसर था। So the next question is question number 13। Maximum torque of a three phase induction motor is. Three phase induction motor का जो मैक्सिमम टॉर्क है वो क्या है? Independent of rotor resistance. अब ये थोड़ा कंफ्यूजिंग सा आपको लगेगा क्योंकि अभी हमने आप अभी देखा था हमने जो टॉर्क इक्वेशन रहता है वो रहता है 180 upon twice pi of N S into S times of E two square into R two upon R two square plus S times of X two whole square. But maximum torque जो है हमारा वो कब ऑकर होता है मैं आपको बता देता हूँ, वो रहता है, उसकी भी कंडीशन है S M is equal to, ये भी एज ए इक्वेशन करके पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, वो रहता है R two by X two. ये कभी कभी ऐसा पूछते नहीं, आप simply S M type into X two is equal to R two, ये ऐसा कभी ऑप्शन में दे देते थे, ये आपको इसको कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। S M is equal to R two by X two जब रहता है तभी हमारा मैक्सिमम टॉर्क ऑकर होता है एक पर्टिकुलर स्लिप पे। तो टी मैक्स का वैल्यू क्या हो जाएगा हमारा, टी मैक्स हो जाएगा, ये वैल्यू एज it is आ जाएगा, ओके, इन टू ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करने के बाद E two square upon twice of X two. तो ये आप यहाँ पे देख सकते हो जो टी मैक्स है ये इंडिपेंडेंट है हमारे रोटर रेजिस्टेंस पे, ओके। ऑप्शन ए जो है हमारा यहाँ पे करेक्ट आंसर आ जाएगा, ओके। आप क्वेश्चंस का लेवल देख सकते हो और इसी तरीके से आपको प्रिपरेशन जारी रखना है आपका, ओके। तो next question is an induction type energy meter creeping takes place due to. Creeping क्यों होता है induction type of energy meter के अंदर? वो रहता है over compensation of frictional torque की वजह से, ओके। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर। अगर हमारा फ्रिक्शनल टॉर्क की ओवर कॉम्पनसेटेड है तो उस केस में हमारा क्रीपिंग ये फिनोमेना होता है, ओके। और क्रीपिंग के कारण हमारा एक्यूरेसी जो है वो अफेक्ट कर सकता है, ओके। तो वो जो मीटर रहता है उसका जो डिस्क रहता है वो कंटिन्यूसली रोटेट करता है, it is known as creeping, और ये हमारे एक्यूरेसी पे भी डिपेंड, एक्यूरेसी को भी अफेक्ट कर सकता है, ओके। तो in in an induction type of energy meter creeping takes place due to over compensation of the frictional torque. Option C इसका करेक्ट आंसर था। The next question is question number 15, transformer oil in a high voltage power transformer is required for. जो ट्रांसफार्मर ऑयल है हाई वोल्टेज पावर ट्रांसफार्मर में, वो हमें किसके लिए रहता है? वो हमें लगता है कूलिंग और इंसुलेटिंग पर्पस दोनों के लिए। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। Transformer oil in an high voltage power transformer is required for cooling के लिए भी हम लोग उसको यूज़ करते हैं और इंसुलेटिंग पर्पस के लिए भी हम लोग उसको यूज़ करते हैं, okay. The next question is question number 16, A DC power supply has a no load voltage of 30 volt and a full load voltage of 25 volt at a full load current of 1 ampere. Its output resistance and a load regulation respectively are.
Okay, a DC power supply has a no load voltage of 30 volt. Okay, some values हम लोग लिख लेते हैं। V N L is equals to कितना है हमारे पास, 30 वोल्ट। फुल लोड वोल्टेज कितना है, V F L is equals to 25 volt, correct. I F L का वैल्यू है हमारे पास 1 एम्पियर, और जो आउटपुट रेजिस्टेंस है हमें फाइंड आउट करना है। ओके, तो आउटपुट रेजिस्टेंस का फॉर्मूला क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा R O is equals to V F L upon I F L. Okay, तो वी एफ एल कितना है, 25 वोल्ट अपॉन 1 एम्पियर, तो 25 ओम्स ये हमारा आ गया R O. Okay, output resistance एक तो हमें वैल्यू मिल गई इसकी। ओके, और फिर अभी हमें दूसरी वैल्यू निकालनी होगी और उसका लोड रेगुलेशन निकालना होगा। तो लोड रेगुलेशन निकालने के लिए हम लोग no load voltage V N L minus full load voltage V F L upon V F L, ये फॉर्मूले से हम लोग निकाल पाए। अगर हम लोग इंटू हंड्रेड से मल्टीप्लाई करते तो नो लोड वोल्टेज कितना था हमारा, 30 वोल्ट। रेगुलेशन ही निकाल रहे हैं हम लोग, परसेंटेज आर. ओके, तो इस केस में 30 volt minus 25 volt upon जो फुल लोड वोल्टेज कितना है हमारा, 25 वोल्ट, तो इससे हमारा रेगुलेशन आ जाएगा 20%, करेक्ट। तो जो ऑप्शन बी है हमारा इसमें इसमें करेक्ट आ जाएगा। अगर डीसी पावर सप्लाई में नो लोड वोल्टेज है 30 वोल्ट का, 30 वोल्ट्स का, एंड फुल लोड वोल्टेज है 25 वोल्ट का, और उसका करंट भी गिवन है, तो आउटपुट रेजिस्टेंस फाइंड आउट करना था और वोल्टेज रेगुलेशन फाइंड आउट करना था। काफ़ी आसान सा सवाल था, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर था। Okay, the next question is question number 17। If the prime mover inputs of an alternator connected directly to an infinite bus is increased. अगर प्राइम मूवर इनपुट जो है अल्टरनेटर जो कनेक्टेड है इनफाइनाइट बस को, उसका जो इनपुट है प्राइम मूवर का वो हमने इंक्रीज कर दिया, तो उस केस में जो है हमारा एक्टिव पावर आउटपुट भी बढ़ जाता है। ओके, ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। अगर एक इनफाइनाइट बस है और ये हमारा अल्टरनेटर है, अगर इसका जो प्राइम मूवर इनपुट है ये कोई भी हो सकता है, अगर आपने स्टीम इनपुट दिया, ये अल्टरनेटर है जनरेटर, ठीक है, ये फीड कर रहा है इस इनफाइनाइट बस बार को, ओके, तो अगर इसका प्राइम मूवर इनपुट भी बढ़ा दिया हमने तो इसका सिंपली इंपैक्ट क्या बढ़ता है, हमारा एक्टिव पावर का जो आउटपुट रहेगा वो हमारा इंक्रीज हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है। The next question is question number 18। A DC shunt motor runs at 600 RPM from a 240 volt supply. Uh, its armature has a resistance of 0.5 ohms and draws a 30 ampere. एक DC shunt motor है जो कि सोल 600 RPM पे रन होती है 240 वोल्ट सप्लाई पे। उसका जो आर्मेचर है, रेजिस्टेंस है, वो हमारा 0.5 ohms का और वो 30 एम्पियर का करंट ड्रॉ करती है। If an external resistance of a 2.5 ohms is connected in series with the armature, अगर हम लोग एक्सटर्नल रेजिस्टेंस 2.5 ohms का सीरीज में कनेक्ट कर देते हैं आर्मेचर के, ठीक है, while there is a no change in the armature और फील्ड करंट, यहाँ पे फील्ड चाहिए था, The new speed is, तो हमें न्यू स्पीड हमें वैल्यू फाइंड आउट करनी होगी, ठीक है। तो सारी वैल्यूज हम लोग सबसे पहले तो निकाल लेते हैं। ओके, एन का वैल्यू कितना है हमारे पास, सिक्स हंड्रेड आरपीएम, ठीक है। आई ए का वैल्यू कितना है, वो है हमारे पास thirty amperes. Okay, V T कितना है, टर्मिनल वोल्टेज टू फोर्टी वोल्ट्स है, और यहाँ पे आर ए है, जब आर्मेचर रेजिस्टेंस कितना है, पॉइंट फाइव ओहम्स है, करेक्ट। और यहाँ पे जो ई बी का है, बैक ई एम एफ का हमें वैल्यू फाइंड आउट करना होगा इस केस में, ठीक है। E B will be equals to V T minus I A into R A, correct. तो वी टी कितना है हमारे पास, two forty volt minus I A कितना है, थर्टी इंटू ज़ीरो पॉइंट फाइव, ठीक है। तो वो आ जाएगा हमारा टू ट्वेंटी फाइव वोल्ट। ये आ गया हमारा बैक ई एम एफ का वैल्यू, करेक्ट। अगर हम लोग टू पॉइंट फाइव ओम्स का यहाँ पे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस ऐड करते हैं, देखिए ये कंडीशन यहाँ पे गिवन थी, okay. I will highlight this so that आपको यहाँ पे ध्यान में रख सको इसको, ओके। तो उस केस में हमारा जो आई ए का वैल्यू है वो क्या हो जाएगा, zero point five plus zero point two five zero, I mean इसको मैं इरेज कर देता हूँ, वन सेकेंड। इसमें आर ए का जो वैल्यू है वो क्या हो जाएगा हमारा, zero point five plus two point five, okay. तो जो पॉइंट फाइव एग्जिस्टिंग था और इसमें हमने टू पॉइंट फाइव ओम्स ऐड कर दिया तो थ्री ओम्स ही हमारा आर ए नया आ जाएगा, ओके। तो ई बी न्यू जो है ये ई बी ओल्ड है, तो ई बी न्यू क्या आ जाएगा, सेम टू फोर्टी माइनस thirty into, इस केस में यहाँ पे थ्री ओम्स को यहाँ पे कंसिडर करना पड़ेगा, तो इस केस में ई बी का न्यू का वैल्यू आ गया वन फिफ्टी वोल्ट्स, ओके। ये बात आपको ध्यान में समझ में। और ई बी जो है हमारा, E B is directly proportional to N into phi, correct. ये हमारे पास एक कंडीशन गिवन है। तो अगर हमारे शंट मोटर की फ्लक्सेस क्या रहते हैं, कांस्टेंट रहते हैं, ठीक है, एज you all know, क्योंकि उसका जो फील्ड वाइंडिंग है वो शंट में कनेक्टेड रहता है, तो जो उसका स्पीड पे डायरेक्टली इफेक्ट आएगा। तो E B new upon E B old into is equals to क्या हो जाएगा, N new upon N old, ठीक है। इसमें आप वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देते तो one fifty upon two twenty five into six hundred, ये हमारा ओल्ड स्पीड था, तो हमारा नई स्पीड जो है, नई स्पीड यहाँ पे वो हो जाएगी हमारी फोर हंड्रेड आर पी एम, ठीक है। I hope आपको समझ में आया, काफ़ी इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन था बाय the way, ठीक है। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा, ठीक है। हमने सिर्फ इसमें टू पॉइंट फाइव ओम्स का एक रेजिस्टेंस ऐड किया और बाकी का जो as it is equation solve किया इस रिलेशन के साथ में जो यहाँ पे हमारे पास गिवन है, E B is directly proportional to N into phi, fluxes है फाइव और एन जो है हमारी स्पीड है, ठीक है। इस रिलेशनशिप से हमने नई स्पीड निकाल ली एन न्यू, ओके। फोर हंड्रेड आरपीएम इसका करेक्ट आंसर था। सो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, question number nineteen. Transmission line can be Most accurately modelled by transmission line हमारी एक्यूरेटली किससे मॉडल कर सकते हैं? Nominal pi circuit, nominal T circuit या फिर इक्विवेलेंट पाई सर्किट से। तो हमारे इक्विवेलेंट पाई सर्किट से हम लोग उसको मॉडल कर सकते हैं। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। The next question is question number 20। Each resistor consumes 100 watt when connected to a 230 volt. If two such resistors are connected in a series across a 230 volt supply, the power consumed by the two together. अगर हमारे पास एक रजिस्टर कंज्यूम कर रहा है 100 वाट, जब वो उसको 230 वोल्ट सप्लाई पे कनेक्ट करते हैं, अगर दो वैसे ही रजिस्टर्स हमने सीरीज में कनेक्ट कर दिया 230 वोल्ट पे, तो हमारा जो पावर कंज्यूम है वो कितना होगा, ये हमें पूछा गया था। तो power consume by each resistors कितना हो जाएगा, P is equal to V square by R. ये मैंने आपको लाइट्स में बताया था, ठीक है, जो कैलकुलेशन ऑफ लाइट्स का एक मैंने सेशन लिया था Electrical Engineering MCQs पे, जिसपे लाइट से डिपेंडेंट जो सीरीज पैरेलल कॉम्बिनेशन में वो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो हमने सारे कवर कराए, उसको जाके देखिए। अगर हमारे पास जो दो बल्ब सीरीज में कनेक्टेड है, ठीक है, ये दो बल्ब है सीरीज में या फिर दो बल्ब अगर हमारे पास पैरेलल में, तो आपके जो कंसेप्ट है वो आपके सारे क्लियर हो जाएंगे, ठीक है। वो आपको जाके देखना होगा, इससे आपको ये सारे जो इस टाइप के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके क्लियर हो जाएगा, ठीक है। फिलहाल हम इसको देखते हैं, पावर कंज्यूम होगा एक पर्टिकुलर रेजिस्टेंस का, वो हो जाएगा P is equal to V square by R. तो हमें आर का वैल्यू निकालना होगा। तो P कितना है हमारे पास, 100 है, is equal to V का वैल्यू कितना आ जाएगा, 230 स्क्वायर अपॉन आर। तो आर का वैल्यू कितना है, R is equal to 529 ohms, correct. तो दो अगर रेजिस्टेंस हमारे सीरीज में कनेक्टेड है तो यहाँ पे 529 प्लस 529 एडिशन हो जाएगा इसका, तो वो हो जाएगा हमारा 1058 ओम्स का, करेक्ट। तो हमारा पी न्यू कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा वी स्क्वायर बाय रेजिस्टेंस नया कितना है हमारा 1058 ओम्स का, ठीक है। तो न्यू पावर आ जाएगा हमारा 50 वाट, ओके। इसमें वोल्टेज हम लोग 230 वोल्ट का स्क्वायर निकालते हैं, ठीक है। तो इसको आप सॉल्व करके भी देख सकते हैं। देखिए 230 इंटू 230 अपॉन 1058, तो इसका वैल्यू 50, एग्जैक्ट वैल्यू 50 आ जाता है। आपको इसको कैलकुलेटर में सॉल्व करके भी देखना है, इसको अटेम्प्ट करके देखना होगा, ठीक है। 230 इंटू 230 अपॉन 1058, ठीक है, इसका वैल्यू आता है 50 वैट, ओके। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। सो देखते हैं हमारा next question. For a hydro electric plant with a low head and large water storage the most suitable turbine is. Hydro electric plant में लो हेड और लार्ज वाटर स्टोरेज के लिए सबसे सूटेबल टर्बाइन कौन सा है, तो वो है हमारा कापलान टर्बाइन। मैं आपको एक चार्ट प्रोवाइड करता है, उसको ध्यान से देखना होगा आपको, ठीक है। ये बेसिकली दो तीन बार, काफ़ी बार एक क्वेश्चन पूछा ही जाता है 100%, ये, ये चार्ट से आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। हाई हेड के लिए जो अबव 50 मीटर्स के लिए हम लोग पेल्टन type of turbine use करते हैं। तो इसमें पेल्टन जो आता है वो react impulse type of turbine है, ठीक है, ये भी इंपॉर्टेंट। देखिए मैं क्वेश्चन कैसे बन जा, क्वेश्चन कैसे पूछे जा सकते हैं वो भी मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। इंपल्स टाइप ऑफ में टाइप ऑफ टर्बाइन जो है उसमें हमारा पेल्टन आता है, वो हाई हेड के लिए हम लोग यूज़ करते हैं। देन हमारा मीडियम्स के लिए ये cross flow turgo, multijet Pelton ये यूज़ करते हैं, और लो हेड के लिए हम लोग cross flow undershot water wheel use करते हैं। रिएक्शन में हमारे आते हैं, अगर हमको ऐसा पूछा जाए तो कि Francis is which type of turbine, it is a type of reaction turbine, और ये यूज़ करते हैं हम लोग मीडियम हेड के लिए, ठीक है। ये एक पॉइंट ध्यान में रखो, पेल्टन हम लोग हाई के लिए यूज़ करते हैं, मीडियम के लिए फ्रांसिस, और लो के लिए हम लोग कापलान टर्बाइन यूज़ करते हैं, ठीक है। तो हाइड्रोइलेक्ट्रिक, हाइड्रोइलेक्ट्रिक प्लांट का जो हेड रहता है वो लो हेड रहता है और उसका लार्ज वाटर स्टोरेज रहता है, तो उसके लिए हम लोग कापलान टर्बाइन ही यूज़ करते हैं। ओके, मैं आपको नेक्स्ट चार्ट में दिखा देता हूँ। देखिए इसका जो हाइट है, हेड है, that means जो हाइट रहती है वो रहती है अबव 50 मीटर्स के, ठीक है, पेल्टॉन के लिए, फ्रांसिस के लिए उससे कम और कापलान के लिए उससे कम। ओके, तो ये बात आपको इस चार्ट से सारी चीज़ें समझ में आ जाएगी, ठीक है। ये क्वेश्चन 100% पूछा जाता है, इसको ध्यान से देखिएगा। ओके, मैं आपको काफ़ी चीज़ें, छोटी-छोटी चीज़ें बता रहा हूँ। ओके, हाई के लिए हम लोग पेल्टन, फ्रांसिस एंड कापलान, इस तरीके से सीक्वेंस आप ध्यान में रखिएगा, ठीक है, आपको कभी कन्फ्यूजन नहीं होगा एग्जामिनेशन में। सो देखते हैं हमारा next question, which is question number 22. If the bandwidth of a control system is increased, the noise of the output of the system due to presence of sensor noise will be. ठीक है, अगर हमारे बैंडविड्थ है कंट्रोल सिस्टम की हमारी इंक्रीज हो जाती है तो जो नॉइस है हमारे आउटपुट में सिस्टम का सेंसर के कारण वो क्या होगा, वो भी इंक्रीज होगा। ऑप्शन ए इसका करेक्ट आंसर है, ठीक है। नॉइस पावर हम लोग किससे गिवन करते हैं, P is equal to K T B. K क्या है हमारा बोल्ट्जमैन कांस्टेंट, टी क्या है हमारा टेम्परेचर है, और बी क्या है हमारे बैंडविड्थ है। ओके, तो बैंडविड्थ अगर हमारी इंक्रीज हो जाती है तो जो that means अगर हमारी बैंडविड्थ इंक्रीज हो जाती है तो जो नॉइस है हमारे आउटपुट में, ठीक है, सेंसर के कारण वो भी हमारा इंक्रीज हो जाती है। ओके, that means अगर हमारी बैंडविड्थ इंक्रीज होती है तो उस केस में हमारा क्या होता है, सिस्टम फास्ट हो जाता है, तो उसके कारण हमारा राइज टाइम जो है वो रिड्यूस हो जाता है, और उसकी स्टेबिलिटी और ऑसिलेशन को रिड्यूस करने के लिए हमारा जो है नॉइस भी हमारा इंक्रीज हो जाता है। उस केस में वो भी नॉइस है जो सेंसर के कारण होता है वो हमारा इंक्रीज हो जाता है। और बैंडविड्थ क्या है बेसिकली ये ध्यान में रखिएगा, is a range of frequency. Okay, it is defined as frequency at the magnitude of close loop system will which will be equals to point zero point seven zero seven. ठीक है, ये बात ध्यान में रखना, बेसिक जो है बैंडविड्थ है it is range of frequency. ठीक है, तो इसका क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा option A, increases. If the bandwidth of the control system is increase, जो नॉइस रहेगा आउटपुट में सेंसर्स के कारण वो भी इंक्रीज हो जाएगा। ओके, तो next question is question number 23, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ध्यान में रखिएगा। By increasing the gain K of a type 1 system for a step input the steady state error, अगर हमारा गेन के अगर हम लोग टाइप 1 सिस्टम का इंक्रीज करते हैं स्टेप इनपुट के लिए तो उस केस में स्टेडी स्टेट एरर क्या होगा, वो हमारा रिमेन्स जीरो रहेगा। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। ये चार्ट आप यहाँ पे ध्यान में देख सकते हो, इसमें देख सकते हो। ओके, ये चार्ट क्या है हमारा स्टेडी स्टेट एरर है, इसको लिख देता हूँ steady state error of different input, ठीक है। तो यहाँ पे इनपुट है टाइप 0 सिस्टम, टाइप 1, इसमें से कोई भी एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपको टाइप 1 और टाइप 2 के लिए। यूनिट स्टेप के लिए one upon one plus K P है, टाइप 1 के लिए 0 और 0 हो जाता है। अगर इनपुट है हमारा रैम्प इनपुट है तो वो इन्फाइनाइट रहता है वन अपॉन के वी और यहाँ पे जीरो हो जाएगा। यूनिट पैराबोलिक है तो हमारा टाइप 0 सिस्टम के लिए स्टेडी स्टेट एरर है वो इन्फाइनाइट हो जाएगा, टाइप 1 के लिए भी इन्फाइनाइट और टाइप 2 के लिए वन अपॉन के ए। ये भी वैल्यूज आपको ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। अगर हमारा गेन इंक्रीज हो जाता है टाइप 1 सिस्टम का, टाइप 1 सिस्टम का स्टेप इनपुट के लिए, ठीक है, तो वो हमारा जो स्टेडी स्टेट एरर है वो हमारा जीरो है। ओके, ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर। ये चार्ट इंपॉर्टेंट है, जो जो चीज़ें मैं आपको बताता हूँ उसको आपको ध्यान से देखना होगा। ओके, सो बढ़ते हैं हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, which is question number 24। A long transmission line terminated at its characteristics impedance will have. A long transmission line terminated at a characteristics impedance will have only incident wave but no reflected wave. Option C इसका करेक्ट आंसर है। एक लॉन्ग ट्रांसमिशन अगर लाइन अगर टर्मिनेट हो जाती है कैरेक्टरिस्टिक्स इंपिडेंस पे तो उस केस में उसके सिर्फ इंसिडेंट वेव रहेगा बट रिफ्लेक्टेड वेव नहीं रहेगा। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number 25। ये 100% क्वेश्चन पूछा जाता है हर एक Electrical Engineering के एग्जामिनेशन में, ठीक है, जेई हो या फिर एई हो। स्लैक बस के लिए लोड फ्लो स्टडीज के लिए हमारे पास कौन से कौन से वैल्यूज गिवन होते हैं और कौन से कौन से आपको निकालने होते हैं अननोन क्वांटिटी, इसके ऊपर 100% एक क्वेश्चन पूछा जाता है, इसको ध्यान में देखना होगा, ध्यान से देखो, इसको स्किप मत करो। ओके, अगर हमारे पास यहाँ पे हम लोग पहले चार्ट बना लेते हैं, टाइप ऑफ बस हमारे पास, one second I erase this. Okay, दो है यहाँ पे टाइप ऑफ बस है और यहाँ पे जो क्वांटिटी स्पेसिफ-, स्पेसिफाइड रहती है हमारे पास लोड फ्लो स्टडीज़ में, और जो है अननोन, अननोन क्वांटिटीज हम लोग यहाँ पे लिखते हैं। इसमें तीन डिवीजन आते हैं। सबसे पहले हमारे जो जनरेटर बस रहते हैं, I will change the colour so that आप अच्छे से इसको समझ सको। जनरेटर बस में इसको हम लोग क्या कहते हैं, पीवी बस, ठीक है। पहला रहता है हमारा जनरेटर बस, इसको हम लोग क्या कहते हैं, पीवी बस। इसमें क्वांटिटीज कौन सी रहती है, पी और वी हमारे पास गिवन रहती है, और अननोन कौन सी रहती है, क्यू रहती है और डेल ये हमें अननोन रहती है। सिमिलरली हमारे पास जो सेकंड टाइप ऑफ बस रहती है वो रहती है हमारी लोड बस।
ठीक है, ये हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आ जाता है, उसको हम लोग क्या कहते हैं, पी क्यू बस। ओके, इस केस में हमारे पास क्वांटिटीज कौन सी कौन सी गिवन रहती है, पी और क्यू ये गिवन रहती है, और हमें निकालनी कौन सी रहती है, मॉड ऑफ वी और डेल, ये हमें निकालना पड़ता है। नेक्स्ट और लास्ट हमारे पास जो आती है वो आती है हमारे पास स्लैक बस, जो क्वेश्चन में पूछा गया है। स्लैक बस में जो क्वांटिटी स्पेसिफाई रहती है, जो हमारे पास गिवन रहती है, वो रहती है वी और डेल को। ओके, और निकालनी कौन सी रहती है, पी और क्यू को। तो ये चार्ट इंपॉर्टेंट है, आपको हंड्रेड परसेंट एक क्वेश्चन आ जाएगा इसमें से, ठीक है, इसको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। तो इस केस में हमारे पास स्लैक बस में लोड फ्लो स्टडीज़ में कौन से कौन सी वैल्यूज गिवन रहती है, voltage magnitude and phase angle हमारा जो है डेल, ये गिवन रहता है, ठीक है। यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ सो that आपको समझ में आएगा। देखिए ये जो है स्लैक बस में स्पेसिफाइड बोला है यहाँ पे, तो ये स्पेसिफाइड रहती है। और अगर अननोन पूछा गया, वन सेकेंड, यहाँ पे अगर अननोन पूछा गया तो हमारी पी और क्यू ये अननोन हो जाएगी, ठीक है। यहाँ पे different different type of questions यहाँ पे बन सकते हैं। देखिए छः क्वेश्चन यहीं पे बन जाते हैं, ठीक है। जनरेटर वैल्यूज़ में कौन सी स्पेसिफाइड रहती है, कौन सी अननोन रहती है, दो क्वेश्चन बन गए। लोड बस में कौन सी वैल्यूज़ गिवन रहती है या फिर कौन सी निकालनी पड़ती है, स्लैक बस में कौन सी, या फिर क्वेश्चन ऐसा भी पूछा जा सकता है आपको कि in load flow studies for which bus V and del are have been specified, तो आपको स्लैक बस ये बात ध्यान में रखनी होगी, ठीक है। कौन सी इसमें अननोन आपको निकालनी पड़ती है, ठीक है, अननोन क्वांटिटी कौन सी रहती है तो वो लोड बस में रहती है। इस तरीके से आपको डिफरेंट परम्यूटेशन से आपको कॉम्बिनेशन से आपके क्वेश्चंस पूछे जा सकते थे। ये हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन पूछा जाता है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, सेशन में। ओके, तो देखते हैं हमारा next question which is question number twenty six. Holes are drilled on the disc of induction type of energy meter at a diametrically opposite position to. जो होल्स हमारे disc of induction type of energy meter पे ड्रिल किए जाते हैं वो किसके लिए रहते हैं, वो हमारे क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए नो लोड पे, ठीक है। क्रीपिंग अभी आपको फिनोमेना बताया था, वो जो डिस्क रोटेट होना शुरू हो जाता है नो लोड पे भी, तो उसको अवॉइड करने के लिए हम लोग होल्स को ड्रिल करते हैं। ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर था। ओके, सो देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। That means इस केस में क्या होता है, अगर हमारे क्रीपिंग को अवॉइड करने के लिए दो होल्स या फिर स्लॉट हम लोग ड्रिल कर देते हैं, ठीक है, डिस्क के ऊपर अपोजिट साइड्स ऑफ स्पिंडल पे। ओके, तो ये क्या करता है, डिस्टॉर्शन क्रिएट करता है और उसके कारण जो है जो डिस्क है हमारी स्टेशनरी रहता है जब हमारा होल्स जो है उस शंट मैग्नेट्स के अक्रॉस में आता है तो, ठीक है। सो देखते हैं हमारा next question which is question number twenty seven. The capacitor each of point three zero microfarad capacitance are star connected to form a capacitor bank. The capacitance of each arm of a equivalent delta connected for a capacitor bank is, ठीक है। अगर हमारे पास देखिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कैपेसिटेंस और उसका जो रेजिस्टेंस का जो इक्विवेलेंस है मैंने आपको बताया था वो अपोजिट रहता है। तो तीन कैपेसिटेंस है, ईच है हमारा पॉइंट थ्री माइक्रोफैराड की, वो हमारे स्टार कनेक्टेड, ठीक है। और इस केस में हमें इसका जो इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस रहेगा, अगर हमारा डेल्टा में कनेक्टेड करते हैं तो वो हो जाएगा हमारा पॉइंट वन माइक्रोफैरेड। इसका क्या जस्ट उल्टा केस हो जाता है हमारा, इसका जो रिवर्स केस हो जाता है वो हमारा रेजिस्टेंस के केस में होता है। ओके, देखिए यहाँ पे अगर रेजिस्टेंस पूछा जाए तो रेजिस्टेंस के केस में एक शॉर्टकट ध्यान में रखिएगा, स्टार और यहाँ पे ऐसा डेल्टा लिख लेना। ओके, अगर स्टार टू डेल्टा करना है इक्वल रेजिस्टेंसेस है उसके तो इंटू थ्री करना है, अगर डेल्टा टू स्टार करना है तो वन बाय थ्री करना है, ठीक है, इंटू मल्टीप्लाई डिवाइड कर देना है सिंपली। उसके इसमें अपोजिट था, यहाँ पे स्टार में हमारे पास पॉइंट थ्री माइक्रोफैरेड का गिवन था, ठीक है, इसी के जस्ट अपोजिट में अगर हमें यहाँ पे डेल्टा में निकालना था तो हमने डिवाइड कर दिया, just like reverse this, reverse of this resistances. Okay, तो ये रेजिस्टेंस का ध्यान में रखिएगा, इसको कंफ्यूज नहीं करना है, कैपेसिटेंस केस में ये अपोजिट हो जाएगा। ओके, तो पॉइंट वन माइक्रोफैरेड ये इसका इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस आ जाएगा। ओके, सो देखते हैं हमारा next question which is question number twenty eight. Owens bridge is use to, Ohm's bridge जो है हम लोग सेल्फ इंडक्टेंस को डिटरमाइन करने के लिए यूज करते हैं। ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर आ, करेक्ट, करेक्ट आंसर है। Ohm's bridge is use to determine the self inductance. Okay, और शेयरिंग ब्रिज हम लोग डायलेक्ट्रिक लॉस और कैपेसिटेंस के लिए यूज करते हैं, और ओवन्स ब्रिज जो है हमारा सेल्फ इंडक्टेंस के लिए हम लोग यूज करते हैं। ओके, ऑप्शन सी इसका करेक्ट आंसर था। देखते हैं हमारा next question which is question number twenty nine. A two wattmeter connected to measure the power in a three-phase balance circuit read 100 watt each. The reactive power absorbed by the circuit is. दो वाट मीटर है हमारे, हम लोग पावर मेजरमेंट के लिए यूज़ करते हैं थ्री फेज बैलेंस लोड के साथ, वो हमारे हंड्रेड वाट ईच रीड कर रहे हैं, तो उस केस में जो रिएक्टिव पावर है एब्सॉर्ब किया जाएगा सर्किट का वो कितना होगा, वो होगा हमारा zero V A R. Okay, option A इसका करेक्ट आंसर है। ओके, उस केस में टू वाट मीटर मेथड में जो रिएक्टिव पावर रहेगा वो रहता है root three times of W one minus W two, ठीक है, तो दोनों भी इक्वल है तो ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, तो रिएक्टिव पावर हो जाएगा हमारा zero V R, V A R में हम लोग रिएक्टिव पावर को मेजर करते हैं। तो I hope आपको सारे क्वेश्चन समझ में आ गए। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल COACHIFY को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी क्लिक करें, सो that आपको जब भी मैं सेशंस प्रोवाइड करता हूँ आपको उसको आपका अपडेट आपको मिल जाएगा। ओके, देखते हैं हमारा next question. The shunt type of ohmmeter is not suited for high resistance measurement because shunt type of ohmmeter हम लोग हाई रेजिस्टेंस के मेजरमेंट के लिए यूज़ नहीं करते, क्योंकि उसका जो स्केल है वो क्रैम्प्ड हो जाता है हाई रेजिस्टेंस वैल्यूज़ पे। Okay, that means option B जो है हमारा इसमें इसका करेक्ट आंसर हो जाता है। तो ये थे हमारे thirty questions of the previous year question paper of power grid diploma trainee. इसके जो रिमेनिंग क्वेश्चंस हम लोग पार्ट्स में कवर करेंगे। देखिए एक सेशन में आपको मैं समझा नहीं पाऊंगा इतने सारे क्वेश्चंस को, मेरा ये टारगेट रहता है कि आपको मैं एक एक क्वेश्चन डिटेल में उसके एक्सप्लेनेशन के साथ समझाऊँ, इसलिए हम लोग एक सेशन में कंप्लीट वन ट्वेंटी क्वेश्चंस कवर नहीं करते, ठीक है। पर अगर आप वन ट्वेंटी क्वेश्चन वन स्ट्रोक करने बैठ जाते हो तो आपके काफ़ी सारा कंसेप्ट आपको मिस हो जाते हैं, ठीक है, इसलिए मैं हम लोग धीरे से लेते हुए चलते हैं, ठीक है। आपको जो रेगुलर क्लासेस है आपके Electrical Engineering MCQs पे आपको प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, और pgcil के जो प्रीवियस ईयर पेपर आपको COACHIFY पे मिल जाएंगे।
तो I hope आपको पढ़ाना समझ में आया होगा, सारी चीज़ें आपको क्लियर होंगी। अगर आपने हमारे चैनल COACHIFY को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें Electrical Engineering MCQs और COACHIFY अंडरस्कोर ऑफिशियल को, और आप हमें इंस्टाग्राम पेज पे भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। एक बार आप ज़रूर चेक कीजिएगा, काफ़ी इंटरेस्टिंग हम लोग पोस्ट आपको प्रोवाइड करते हैं। So guys, for the next time I will see you and have a nice day.